केंद्र सरकार ने लघु बचत योजनाओं पर ब्याज दर घटाने का जो फैसला किया था उसकी चौतरफा आलोचना हुई। उसका नतीजा ये हुआ कि 24 घंटे से भी कम समय में सरकार को अपना ये कदम वापस लेना पड़ा। वित्त मंत्री nirmala sitharaman ने कहा है कि गलती से ब्याज दर घटाने का आदेश जारी हो गया था। सभी योजनाओं पे वही ब्याज दर रहेगी जो पिछले साल मार्च तिमाही में थी। लघु बचत योजनाओं पे पुरानी ब्याज दर जारी रहेगी। बचत खाते में जमा रकम पर सालाना चार प्रतिशत ब्याज मिलता रहेगा। इससे पहले जो आदेश जारी हुआ था उसमें सरकार ने पीपीएफ, एनएससी यानी राष्ट्रीय बचत प्रमाण पत्र समेत लघु बचत योजनाओं पर ब्याज दरों में 1.1 फीसद तक की कटौती कर डाली थी। ये कटौती 1 अप्रैल से शुरू होकर 2021-22 की पहली तिमाही के लिए थी और फिर बाद में विचार करने की बात कही गई थी। ब्याज दर घटने के रुझान के अनुरूप यह कदम उठाया गया था। वित्त मंत्रालय की अधिसूचना के अनुसार पीपीएफ पर ब्याज 0.7 प्रतिशत कम करके 6.4 परसेंट तक कर दिया गया था, जबकि एनएससी पे 0.9 प्रतिशत कम कर 5.9 प्रतिशत तक कम कर दिया गया था। ठीक इसी तरीके से बचत जो सेविंग अकाउंट होता है उसमें 0.5 परसेंट की कटौती की गई थी। वरिष्ठ नागरिकों के खातों के में भी इसी तरीके से कटौती की गई थी, यानी कि जो कटौती थी वो 0.5 परसेंट से लेकर के 1.1 परसेंट तक थी और इसको लेकर के माना जा रहा था कि आम आदमी पे असर पड़ेगा। चौतरफा आलोचना हो रही थी। नतीजतन सरकार को अपना फैसला वापस लेना पड़ा है। बेशक वित्त मंत्री कुछ भी कहे कि गलती से आदेश जारी हो गया था, इतना बड़ा आदेश गलती से कैसे जारी हो सकता?